चलिए शुरू करते हैं इस टॉपिक का CV4 Tetrahedral स्प्लिटिंग। तो आइए समझते हैं कि टेट्राहेड्रल कॉम्प्लेक्सेस में स्प्लिटिंग कैसे होती है। यहाँ पर एक मेटल एटम है और यहाँ पर मेटल एटम सराउंडेड है स्फेरिकल क्रिस्टल फील्ड से। टेट्राहेड्रल के केस में हम इसको इस तरह से दिखा सकते हैं। अब देखते हैं कि डी ऑर्बिटल की स्प्लिटिंग टेट्राहेड्रल कॉम्प्लेक्सेस के केस में कैसे होती है। ये फ्री मेटल एटम का डी ऑर्बिटल है। अगर मेटल एटम सराउंडेड है स्फेरिकल क्रिस्टल फील्ड से, तब इस डी ऑर्बिटल की एनर्जी बढ़ जाएगी, जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। अब टेट्राहेड्रल में जब डी ऑर्बिटल स्प्लिट होता है, तब जो ऑर्बिटल्स एक्सेस पे हैं उनकी एनर्जी डाउन हो जाती है। वो ऑर्बिटल्स होते हैं D Z square, D X square minus Y square orbitals. On the other hand जो ऑर्बिटल्स एक्सेस के बिटवीन हैं उनकी एनर्जी राइज हो जाती है। ये ऑर्बिटल्स होते हैं D X Y, D Y Z, D Z X. इन दोनों टाइप के ऑर्बिटल्स के बीच का जो एनर्जी डिफरेंस होता है उसको डेल्टा टी से शो करते हैं। यहाँ पर डेल्टा यूज़ किया गया है डिफरेंस के लिए और टी यूज़ किया गया है टेट्राहेड्रल कॉम्प्लेक्सेस के लिए। बेरी सेंटर से जो हाई एनर्जी वाले ऑर्बिटल्स होते हैं उनका डिफरेंस होता है two by five delta T, जबकि लो एनर्जी वाले ऑर्बिटल्स का डिफरेंस होता है three by five delta T. तो इस तरह से हम एक टेट्राहेड्रल क्रिस्टल फील्ड में डी ऑर्बिटल की स्प्लिटिंग को शो कर सकते हैं। यहाँ पर क्रिस्टल फील्ड स्प्लिटिंग को शो किया जाता है डेल्टा टी से, जैसा कि हम पढ़ चुके हैं। यहाँ पर हम देख सकते हैं कि जो ई ऑर्बिटल्स की एनर्जी है वो डिक्रीज हुई है three by five delta T. On the other hand जो टी टू ऑर्बिटल्स हैं उनकी एनर्जी इंक्रीज हुई है two by five delta T. यहाँ पर एक बात ध्यान देने की है कि जब हम टेट्राहेड्रल कॉम्प्लेक्सेस के लिए स्प्लिटिंग को स्टडी करते हैं तब वहाँ पर टी टू जी या ई जी यूज़ नहीं किया जाता, केवल ई और टी टू यूज़ किया जाता है। यहाँ पर जो सबस्क्रिप्ट होता है जी उसका यूज़ नहीं करते हैं क्योंकि टेट्राहेड्रल मॉलिक्यूल्स में सेंटर ऑफ सिमेट्री नहीं होती है। ये एक टेट्राहेड्रल मॉलिक्यूल है, आप देख सकते हैं कि यहाँ पर कोई भी सेंटर ऑफ सिमेट्री नहीं है। ऑन दी अदर हैंड ये एक ऑक्टाहेड्रल मॉलिक्यूल है और इसमें आप सेंटर ऑफ सिमेट्री देख सकते हैं। अगर स्प्लिटिंग एनर्जी की बात करें तो डेल्टा टी की वैल्यू कम होती है डेल्टा ओ से। इन दोनों के बीच में जो रिलेशन होता है वो होता है delta T is equal to four by nine delta O. Delta T की वैल्यू बहुत ज़्यादा स्मॉल होती है, इसी वजह से इलेक्ट्रॉन्स की पेयरिंग नहीं हो पाती है और जो कॉम्प्लेक्सेस होते हैं वो मोस्टली हाई स्पिन कॉम्प्लेक्सेस होते हैं, रिगार्डलेस ऑफ लिगेंड स्ट्रेंथ।